अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ज्ञान सूर्य परम पिता परमात्मा अपनी ज्ञान किरणें सर्वात्माओं पर समान रूप से बिखराते हैं, परंतु देखा जाता है कि आत्माएं इन किरणों द्वारा अपने जीवन को समान रूप से प्रकाशित नहीं कर पाती हैं। कोई ना कोई विपरीत परिस्थिति, विकारों का कारण या फिर अपने ही स्वभाव व संस्कार ईश्वरीय नियमों को जीवन में धारण करने में विघ्न रूप बन जाते हैं। इन विघ्नों के विशेष कारण व निवारण को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से जानेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
सब आज हम बात करेंगे 21 मार्च 1985 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है स्वदर्शन चक्र से विजय चक्र की प्राप्ति। तो सब परमात्मा कहते हैं कि जैसे जिस्मानी शस्त्रधारी दिन प्रतिदिन अति सूक्ष्म और तीव्र गति के शक्ति संपन्न साधन बनाते जाते हैं, ऐसे रूहानी सेना अति सूक्ष्म शक्तिशाली शस्त्रधारी बनी है, जिसे विनाशकारी आत्माओं ने एक स्थान पर बैठे हुए कितने माइल दूर विनाशकारी रेजेस द्वारा विनाश कराने के लिए साधन बना लिए हैं। वहां जाने की भी आवश्यकता नहीं, दूर बैठे निशाना लगा सकते हैं। ऐसे रूहानी सेना स्थापनाकारी सेना है। वह विनाशकारी, आप स्थापनाकारी हो। वह विनाश के प्लान सोचते, आप नई रचना के, विश्व परिवर्तन के प्लान सोचते। बस अब ये जो कंट्रास्ट बताया है परमात्मा ने रूहानी सेना और जिस्मानी सेना में, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा कह रहे हैं जैसे वो शस्त्रधारी सेना होती है।
तो उनको नए नए प्लान आते हैं कि ये शस्त्र बनाएंगे, ऐसे ऐसे बनाएंगे। और अभी तो ऐसे विनाशकारी साधन बना रहे हैं जो एक स्थान पर बैठे ही कई माइल दूर उस देश को, उस स्थान को ख़त्म कर सकते हैं।
जी।
तो परमात्मा कहता है विज्ञान की शक्ति से ये शस्त्रधारी आत्माएं कुछ न कुछ नवीनता प्लान्स करती रहती हैं, विनाश के लिए बनाती रहती हैं साधन।
जी।
आप सब स्थापनाकारी बच्चे हो, नई दुनिया की स्थापना आपको करनी है, उसके लिए आपके पास साइलेंस पावर है और उस साइलेंस पावर के द्वारा आप कौन सी ऐसी इन्वेंशन कर रहे हो, कौन से ऐसे प्लान बना रहे हो जिससे सृष्टि नई दुनिया बन जाए, पुरानी दुनिया बदल जाए।
हम्म। जी।
तो उसके लिए बहुत सूक्ष्म शस्त्र, जैसे सूक्ष्म शस्त्र साइलेंस पावर से कैसे तैयार किए जाएं, कोई स्थूल रूप में शस्त्र नहीं तैयार करने हैं, लेकिन हमारी शक्तियाँ, मनसा की शक्तियाँ, हमारी वृत्तियाँ, हमारे वाइब्रेशन कैसे इस विश्व को परिवर्तन कर सकते हैं, उसकी प्लानिंग करो। तो आप रूहानी सेना वाली आत्माओं को स्थापना का कार्य और जिस्मानी सेना वाली इस कलयुगी सृष्टि के विनाश की तैयारी कर रहे हैं।
इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि स्थापनाकारी सेना ऐसे तीव्र गति के रूहानी साधन धारण कर लिए हैं, एक स्थान पर बैठे जहां चाहो वहां रूहानी याद की रेजेस यानी किरणों द्वारा किसी भी आत्मा को टच कर सकते हो। परिवर्तन शक्ति इतनी तीव्र गति की सेवा करने लिए तैयार है।
परमात्मा ये रेजेस जो कह रहे हैं, ये है हमारी मनसा शक्ति की रेजेस।
जी।
जितनी हमारी मनसा पवित्र बनती जाती है, शुद्ध बनती जाती है, तो हमारी विचार शक्ति एक स्थान पर बैठे भी कहीं पर भी किसी आत्मा के संस्कारों को परिवर्तन कर सकती है। परमात्मा कह रहे हैं कि इस शक्ति से अपने आप को संपन्न बनाओ। तो परमात्मा की सर्व शक्तियों की किरणें रेजेस के रूप में मुझ आत्मा को प्राप्त होती हैं।
जी।
और यहाँ से जब हम संकल्प करते हैं कि फलाने स्थान पर व्यक्ति बहुत दुखी है, परेशान है, उसका परिवर्तन हो, उसके संस्कार चेंज हो जाएं, तो हमारे शुभ संकल्प और हमारी शक्तिशाली मनसा एक किरणों की तरह वहाँ पहुँचती है।
जी।
पवित्र विचारों की लाइट उस आत्मा के विचारों को चेंज कर दे। तो परमात्मा ये एक बहुत सूक्ष्म सेवा, इसकी बहुत समय से प्रेरणाएं दे रहे हैं कि ऐसा समय आएगा जब आप सन्मुख डायरेक्ट उनके पास नहीं पहुंच सकते हो, एक स्थान पर बैठे हुए विश्व परिवर्तन का कार्य करना है, तो इसके लिए अपनी मनसा की शक्तियों को बढ़ाओ। जितनी वो पवित्र और शुद्ध बनती जाएगी उतना आप विश्व परिवर्तन के इस कार्य में परमात्मा के सहयोगी बन सकेंगे।
बिल्कुल। परमात्मा आगे कहते हैं कि नॉलेज अर्थात शक्ति सभी को प्राप्त हो रही है ना। नॉलेज की शक्ति द्वारा ऐसे शक्तिशाली शस्त्रधारी बने हो।
महावीर बने हो वह वीर बने हो, विजय का चक्र प्राप्त कर लिया है। ऐसा बहुत ही सुंदर कंट्रास्ट है उस दुनिया के अंदर जो चक्र मिलते हैं सेनानियों को और इस दुनिया के इस विजय चक्र का, तो सब इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
उस सेना में कोई जब विजय प्राप्त कर लेता है, किसी योद्धा को परास्त कर देता है, तो उसको मरणोपरांत भी एक विजय चक्र देते हैं या जीवित भी कई टाइटल्स मिलते हैं।
जी। जी।
तो परमात्मा कहते हैं कि उस सेना के अंदर जो महावीर होते हैं, माना जो शक्तिशाली सैनिक होते हैं, और ऐसे कोई कार्य करके योद्धा बन करके दुश्मन को ख़त्म करके आते हैं, विजय प्राप्त करके आते हैं, तो उनको विजय चक्र प्राप्त होता है। दुनिया के अंदर चारों तरफ माया के दुश्मन घूम रहे हैं, विकारों के दुश्मन घूम रहे हैं।
हाँ जी।
आप बच्चों के पास ऐसा चक्र है, स्वदर्शन चक्र, आत्मा जिस चक्र से अन्य आत्माओं की कमी कमजोरियों के गले को समाप्त कर दे।
हम्म।
हिंसा वाला चक्र नहीं है, लेकिन ये स्व का दर्शन, आत्मा का चक्र, आत्मा का चिंतन, जब उस स्वरूप में हम स्थित होते हैं तो यही स्वदर्शन अन्य आत्माओं की कमी कमजोरी को समाप्त करता है। पहले अपनी कमियों को गला करता है, हमारी कमियां खत्म होती हैं और साथ-साथ हमारे शुभ वाइब्रेशन अन्य आत्माओं को भी परिवर्तन कर देते हैं, विकारी संस्कारों को चेंज कर देते हैं।
जी। हम्म।
इसलिए परमात्मा कह रहे हैं, क्या आप बच्चों ने ये विजय चक्र प्राप्त कर लिया है कि अनेक आत्माओं की बुराइयों को समाप्त करने का चक्र।
हम्म।
तो वीर हो या महावीर हो, एक योद्धा होता है जो वीर कहलाता है, शक्तिशाली, उससे भी जो महान शक्तिशाली उसको कहते हैं महावीर।
हम्म। हम्म। जी, इसलिए वहां पर भी परमवीर चक्र प्राप्त होता है। और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि विजय प्राप्त हुई पड़ी है, ऐसे निश्चय बुद्धि महावीर आत्माएं विजय चक्र के अधिकारी हैं। परमात्मा आगे कहते हैं कि स्वदर्शन चक्र से विजय चक्र प्राप्त करते हो।
जब परमात्मा में और अपने आप में निश्चय है कि मैं कल्प कल्प की विजयी आत्मा हूँ, ये विजय निश्चित विजय है, कल्प पहले भी मैंने विजय प्राप्त की है। जिसको ये निश्चय रहता है वो कोई भी बड़े बड़े रूपों को माया के जो वार हो रहे हैं उन पर डरने की, घबराने की बजाय अपने स्वदर्शन चक्र से कि मैं अनादि और आदि स्वरूप में बहुत पवित्र और स्वच्छ आत्मा हूँ, वो अनादि और आदि स्वरूप की स्मृति स्वदर्शन चक्रधारी को रहती है।
जी। हाँ जी, परमात्मा की कहते हैं कि देवियों के चित्र में शस्त्रधारी दिखाते हैं ना, पांडवों को भी शस्त्रधारी दिखाते हैं। यह रूहानी शस्त्र अर्थात रूहानी शक्तियां स्थूल शस्त्र रूप में दिखा दी हैं। वास्तव में सभी बच्चों को बाप दादा द्वारा एक ही समय एक जैसी नॉलेज की शक्ति प्राप्त होती है। अलग-अलग नॉलेज नहीं देते, फिर भी नंबरवार क्यों बनते हैं? परमात्मा ने कभी किसी को अलग पढ़ाया है क्या? तो सब इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा ने तो सबको एक जैसी नॉलेज दी, एक जैसी शक्तियां दी, लेकिन धारण करने वाली आत्माएं नंबरवार हो गई।
जी।
देने वाले दाता ने तो सबको एक जैसा पढ़ाया, एक जैसा सब चिंतन दिया, लेकिन जिसने उसको मनन किया, स्वरूप में लाया, प्रयोग में लाया, वो नंबर आगे चला गया। तो कई देवियों के हाथों में देखो तो सब प्रकार के शस्त्र दिखाए हुए हैं।
हाँ जी।
उन्होंने तो स्थूल शस्त्र दिखा दिए, देवताओं के हाथ में भी दिखा दिए, तो देवियों के हाथ में भी दिखा दिए।
जी।
परमात्मा कहते हैं ऐसे कोई स्थूल शस्त्र है, भाला, तलवार, ढाल, इनकी आवश्यकता तो हिंसक योद्धाओं को पड़ती है, आप तो अहिंसक हैं।
जी।
वास्तव में ये आपकी सूक्ष्म शक्तियां हैं। जितना आपने ज्ञान का अच्छा मनन चिंतन किया, जितना आप एकाग्रता के आधार से योग का अभ्यास किया, ये शक्तियां सहन करने की, सामना करने की, समाने की, वो सब शक्तियां आपके जीवन में आ गई। फिर कोई भी योद्धा, कोई भी प्रकार का दुश्मन आप योद्धे के सामने आता है, आप उन शस्त्रों के आधार से उस पर विजय प्राप्त कर लेते हो।
जी। जी।
अंदर के आंतरिक ज्ञान के चिंतन से, निश्चय के बल से आप विजयी बन जाते हो।
हम्म।
तो ये शस्त्र जो है देवियों को जो दिए हैं, स्थूल हथियार नहीं है, ये आंतरिक आत्मा की शक्तियां हैं।
जी। परमात्मा इसलिए कहते हैं कि पढ़ाई एक, पढ़ाने वाला एक, फिर नंबरवार क्यों होते? वह सभी नंबर वन है, नंबर क्यों बनते? क्योंकि पढ़ाई भले सब पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ाई की अर्थात ज्ञान की एक एक बात को शस्त्र व शक्ति के रूप में धारण करना और ज्ञान की बात को पॉइंट के रूप में धारण करना, इसमें अंतर हो जाता है। मतलब शक्ति के रूप में धारण करना और पॉइंट के रूप में धारण करना, थोड़ा अंतर बताएं इसमें।
क्योंकि ज्ञान एक लाइट है, रोशनी है, उसको हमने पॉइंट की रीति से रिपीट कर लिया, सुना दिया, लेकिन उसको हम प्रयोग में नहीं लाया।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं जो प्रयोग में लाते हैं उनके लिए वो शस्त्र बन जाता है। जैसे ड्रामा की पॉइंट है, पॉइंट रूप में हम किसी को ज्ञान देते हैं कि कोई बात नहीं, हर आत्मा का अपना अपना पार्ट है। आपके सामने जो सीन आई है पाँच हजार साल पहले आई थी, आप पास कर गए, आप भूल जाओ इसको, लेकिन इसको पॉइंट तक हमने रखा, दूसरे के आगे रिपीट कर दिया। तो एक लाइट है हमारे पास, पॉइंट है, लेकिन शस्त्र नहीं है। शस्त्र माना वो पॉइंट उस स्टॉप कहते ही ब्रेक लग जाए।
हम्म।
कोई भी बातें जो परिस्थितियां आई उन पर हमने विजय प्राप्त की, या कोई भी प्रकार से नीचे ऊपर स्थिति हुई उसमें हलचल न पैदा हो। शस्त्र है कि नथिंग न्यू, कल्प कल्प ये सीन हमारे सामने आई थी, मैंने इसको पार किया था, उस तरह से हम उसको पार करके निश्चिंत स्थिति में रहें, तब कहेंगे उस ज्ञान की पॉइंट को तुमने शस्त्र के रूप में यूज किया, नहीं तो रिपीट कर दिया।
जी। बिल्कुल।
कोई बात हो गई फिर रोने लगे, तो मूड खराब कर लिया, परेशान हो गए, इधर उधर वर्णन करने लगे, माना आपने ज्ञान को समझा नहीं।
जी।
जिसने ज्ञान को यथार्थ यूज किया उसके लिए वो शस्त्र बन गया, और सिर्फ रिपीट किया तो पॉइंट रह गई।
बिल्कुल। जी। तो सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि एक आत्मा का पाठ, परम आत्मा का पाठ, ड्रामा का पाठ, चौरासी जन्मों का पाठ, कितने पाठ हैं? सभी को शक्ति अर्थात शस्त्र के रूप में धारण करना अर्थात विजयी बनना है। सिर्फ पॉइंट की रीति से धारण करना तो कभी पॉइंट काम करती भी है, कभी नहीं करती है।
कभी भूल भी सकती है, क्योंकि परमात्मा ने तो हम सबको सुनाया है एक जैसा, लेकिन उस ज्ञान को हमने कहाँ तक अपने स्वरूप में लाया।
बिल्कुल।
मान लो आज आत्मा का ज्ञान परमात्मा ने हमें दिया कि आप एक आत्मा हैं, तो क्या हम उस आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर के हम दूसरों से व्यवहार में आते हैं?
जी।
सामने वाली आत्मा को समझते हैं ये आत्मा है, शरीर नहीं है, ये पार्टधारी है, खिलाड़ी है, खेल, खेल खेलने आई है, अगर कुछ गलत कर रही है तो भी एक पार्ट बजा रही है। तो ये एक ड्रामा का ज्ञान, आत्मा का ज्ञान, परमात्मा का ज्ञान, चौरासी जन्मों का ज्ञान, कर्मों का ज्ञान, बहुत सारा ज्ञान का विस्तार है। उसके बहुत सारी पॉइंट्स कईयों की डायरी भरी होती है, सब नोट्स कर लेते हैं। लेकिन जब कोई ऐसी बात आ जाती है, कोई पेपर आ जाता है, परिस्थिति आती है, तो वो सब भूल जाता है।
जी।
तो वो ज्ञान की पॉइंट पॉइंट तक रह गई, उसको स्वरूप में नहीं लाया।
बिल्कुल।
इसके लिए पहले से ही मान लो ऐसी परिस्थिति आ रही है, आज प्राकृतिक आपदाएं आ रही हैं और आ गई, तो मैं क्या उस प्राकृतिक आपदा में विजयी बन सकता हूँ? किस रूप से बन सकता हूँ?
हम्म।
अगर मान लो कोई ऐसा रूप विकारों का दिखाई दे रहा है, क्या उस विकारी वातावरण के बीच में मैं आत्मा उस विकारी वातावरण पर विजयी बन सकती हूँ? पहले मनन करें, चिंतन करें और उस स्वरूप में स्थित होकर के उस शक्ति को इमर्ज करें। तो मान लो ये परिस्थिति हमारे सामने आ जाए तो हम इसको ऐसे पार कर लेंगे, तब वो ज्ञान शस्त्र बन जाएगा, नहीं तो ज्ञान केवल पॉइंट तक रिपीट करने तक रहेगा।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि यथार्थ नॉलेज लाइट और माइट का स्वरूप है, उसी रूप से धारण किया है। अगर समय पर नॉलेज विजयी नहीं बनाती है तो नॉलेज को शक्ति रूप से धारण नहीं किया है। अगर कोई योद्धा समय पर शस्त्र कार्य में नहीं ला सके तो उसको क्या कहेंगे? महावीर कहेंगे। यह नॉलेज की शक्ति किस लिए मिली है? मायाजीत बनने के लिए मिली है ना? कि समय बीत जाने के बाद पॉइंट याद करेंगे।
करना तो यह था, सोचा तो यह था, तो यह चेक करो अभी फोर्स का कोर्स कहाँ तक किया है। तो सब फोर्स के कोर्स को थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि कई आत्माएं कोर्स तो कर लेती हैं और ज्ञान को बहुत अच्छी तरह से सुनती और रिपीट भी करती हैं, दूसरों को सुनाने में भी प्रवीण हो जाती हैं।
जी। जी।
लेकिन परमात्मा यहाँ हमारा अटेंशन खिंचवा रहे हैं कि ज्ञान एक लाइट भी है तो उसमें शक्ति है, माइट भी है।
जी।
कोई भी योद्धा युद्ध के मैदान पर बहुत सारे शस्त्र लेकर के खड़ा है, लेकिन किस प्रकार का शस्त्र कहाँ पर प्रयोग करना है उसको ये भूला हुआ है।
जी।
तो शस्त्र हैं, ज्ञान की पॉइंट्स शस्त्र के रूप में हमारे पास हैं, तो इनका यहाँ पर ऐसे प्रयोग करेंगे तो हम विजयी बन जाएंगे।
हम्म।
हार वहाँ हो रही है जहाँ हम अपने शस्त्रों को भूल जाते हैं। हैं सब बातें बाबा ने सारी ज्ञान की पॉइंट्स बताई हैं, कौन से पॉइंट कहाँ पर यूज करनी है वो भी बताया है।
बिल्कुल।
ये शस्त्र यहाँ पर काम आएगा, ड्रामा की पॉइंट यहाँ काम आएगी, आत्मा का पॉइंट यहाँ पर काम आएगी, परमात्मा का साथ यहाँ काम आएगा। सब बाबा ने स्पष्ट ज्ञान दिया है, लेकिन उस ज्ञान के पॉइंट्स को हमने इतना अंदर अंदर चिंतन करके उसके स्वरूप में नहीं लाया, शक्ति का रूप नहीं लिया।
हाँ जी।
हर एक बात की जो पॉइंट्स हम सुनते हैं विचार करना चाहिए। चलो एक लाइट तो मिली, मैं एक आत्मा हूँ, लेकिन इससे मेरे को माइट क्या मिली, शक्ति क्या मिली? राज्य कर सकती हूँ अगर मैं मालिक हूँ, मैं आत्मा हूँ, ये मेरा शरीर है, तो जब मेरा है तो मेरे अधीन होना चाहिए।
हम्म।
अगर मैं किसी एक कर्मेंद्रिय के अधीन हो गई, मैं आत्मा किसी कर्मेंद्रिय के अधीन हो गई, मैंने आत्मा के ज्ञान को समझा है लेकिन ज्ञान लाइट के रूप में, माइट के रूप में नहीं है।
बिल्कुल सही बात है।
तो इसी तरह से ज्ञान की हर पॉइंट को चिंतन करके शक्ति का रूप बना करके फिर हम युद्ध के मैदान में कोई भी बात आए, कैसी भी परिस्थिति आए, उसको हम पार कर सकते हैं।
जी, परमात्मा आगे कहते हैं कि एक एक पॉइंट को देखो, परिस्थिति के समय कहाँ तक कार्य में लाते हैं। यह नहीं सोचो वैसे तो ठीक रहते, लेकिन ऐसी बात हो गई, परिस्थिति आई तब ऐसे हुआ। शस्त्र किस लिए होता है? जब दुश्मन आता है उसके लिए होता, या दुश्मन आ गया इसलिए मैं हार गया, माया आ गई इसलिए डगमग हो गए, लेकिन माया यानी दुश्मन के लिए ही तो शस्त्र है ना।
सारा ज्ञान है ही दुश्मन पर विजय पाने के लिए।
बिल्कुल।
इतना सारी जो पढ़ाई है, योग है, मैं हमेशा कहता हूँ हम इतना भट्टियाँ करते हैं, तपस्या करते हैं, योग करते हैं, किस लिए करते हैं? क्या सिर्फ समय पास करने के लिए करते हैं या कुछ अनुभव करने के लिए करते हैं? चलो अनुभव हो गया एक बार, अगर हमने योग किया अच्छी तरह से, परमात्मा की याद में एकाग्रचित होकर बैठ गए और वो ज्वाला रूप शक्तिशाली योग हुआ, तो क्या मेरे संस्कार परिवर्तन हुए?
जी।
हमने पंद्रह दिन मौन भट्टी किया, इक्कीस दिन मौन भट्टी किया, हमारा गुस्सा ही नहीं गया।
हमारे अंदर जोश था वो भी नहीं गया, फिर वैसे के वैसे हो गए जैसे थे। तो क्या भट्टी का फायदा हुआ, क्या ज्ञान का फायदा हुआ?
बिल्कुल।
ज्ञान और योग इतना हम समय दे रहे हैं, इतना पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो कम से कम हमारे अंदर जो नेगेटिविटी है, जो संस्कारों में उत्तेजनाएं हैं, वो समाप्त हो जानी चाहिए।
बिल्कुल।
आत्मा शीतल काया वाली बन जाए, एकदम नेगेटिव बातें खत्म हो जाएं, व्यर्थ समाप्त हो जाए, तब तो कहें योग किया या ज्ञान के शस्त्र हमारे पास हैं, ज्ञान के शस्त्र हैं। फिर जहाँ जाते ये ऐसा क्यों कर रहा है, इसको ऐसे नहीं करना चाहिए, ये ठीक नहीं हो रहा है, ये ठीक, शस्त्र कहाँ गया? ये उसका पार्ट है, वो ड्रामा में अपना अपना पार्ट हर एक आत्मा बजा रही है। मैं अपनी बुद्धि को क्यों डिस्टर्ब करूं?
बिल्कुल।
वहाँ पर शस्त्र यूज करना है। तो ज्ञान के पॉइंट्स को, योग की शक्तियों को शस्त्र के रूप में यूज करना।
जी। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि होता थोड़े टाइम के लिए ही है, ज़्यादा नहीं होता, लेकिन फिर भी लगातार, अर्थात सदा निर्विघ्न रहना और विघ्न निर्विघ्न चलता रहे, फर्क तो है ना। धागे में जितना गांठ पड़ती है उतना धागा कमज़ोर होता है, जुड़ तो जाता है, लेकिन जुड़ी हुई चीज़ और साबुत चीज़ में फर्क तो होता है ना।
बहुत फर्क पड़ जाता है, क्योंकि बार बार अगर स्थिति नीचे हुई, ऊपर हुई, कुछ समय हम एक रस रहे, फिर नीचे आ गए, फिर ऊपर चढ़े, तो मेहनत का अनुभव तो होगा।
जी।
तो इसलिए परमात्मा कह रहे हैं, मान लो आज धागे को कई जगह तोड़ तोड़ करके फिर गांठ लगाई जाए तो धागा तो कमज़ोर हो गया।
बिल्कुल।
अभी अभी हम निर्विघ्न स्थिति में, अभी अभी किसी के विघ्न के अधीन हो गए, तो जो एक रस स्थिति रहनी चाहिए, जो सदा उमंग उत्साह रहना चाहिए, निरंतर योग रहना चाहिए, उसमें तो रुकावट आ गई, विघ्न में विघ्न आने लगे।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं, बच्चे कोई भी बातें आती हैं इन शस्त्रों के आधार से उन विघ्नों को, उन परिस्थितियों को सहज पार करते चलो। युद्ध में समय नहीं गंवाओ। बातें तो हर एक के आगे आती हैं, लेकिन कोई हैं जो उसको डोंट केयर करके सदा आगे बढ़ जाते, और कोई उनको सोच सोच करके गांठ पर गांठ लगाते जाते, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, तो कमजोर स्थिति हो गई, शक्तिशाली स्थिति नहीं हुई।
जी। हम्म। बिल्कुल। तो सब परमात्मा कहते हैं कि समय समीप आ रहा है, समय को भी विशेष वरदान मिले हुए हैं। जितना जो पीछे आता है उसको समय प्रमाण एक्स्ट्रा लिफ्ट की गिफ्ट भी मिलती है। और अब तो अव्यक्त रूप का पाठ है ही वरदानी पाठ, तो समय को भी आपको मदद है, अव्यक्ति पाठ की, अव्यक्त सहयोग की भी मदद है। फास्ट गति का समय है, इसकी भी मदद है। पहले इन्वेंशन निकलने में समय लगा, अभी बना बनाया है, आप बने बनाए पर पहुंचे हो, यह भी वरदान कम नहीं है।
परमात्मा अपने नए बच्चों को जब देखते हैं तो उनके अंदर वो उमंग उत्साह भरते हैं कि बच्चे आप तो बने बनाए पर आए हो, इतनी अच्छी ज्ञान की पॉइंट्स, बना बनाया ज्ञान का खजाना आपको मिल रहा है।
पहले जो बच्चे आए हैं उनको तो पॉइंट्स निकालनी पड़ी, मनन करना पड़ा, स्थिति बनानी पड़ी। अभी वर्तमान समय का सहयोग है, अव्यक्त पालना का सहयोग है, अव्यक्त पाठ का सहयोग है। अभी आप आए हैं तो सब प्रकार की सहज विधियां आपको मिल रही हैं, इससे आप लास्ट आते हुए बहुत फास्ट जा सकते हो।
जी।
पहले वालों को तो बहुत मेहनत करके आगे बढ़ना पड़ा और अभी जो है कोई भी मेहनत नहीं, क्योंकि हर चीज़ आज इतनी अच्छी ज्ञान की पॉइंट्स हैं, इतनी क्लासेज मिल रही हैं, बाबा का इतना सुंदर विशेष स्पेशल अव्यक्त पाठ के द्वारा इतने महावाक्य अच्छे अच्छे मिल रहे हैं, सब साधन है।
जी।
आज साइंस के इतने साधन मिल गए जो घर बैठे कोई भी क्लास सुनो, किसी भी प्रकार के योग की कमेंट्री सुन लो, कितना भी प्रकार का खजाना अपने अंदर भर लो, तो सब बने बनाए समय पर साइंस के साधनों का लाभ मिल रहा है, कई चीज़ों का लाभ मिल रहा है। इसलिए ये नहीं सोचो कि मैं पहले आता तो बहुत आगे चला जाता।
हाँ जी।
भले लास्ट में आए हो, अभी आए हो, लेकिन अभी समय को वरदान है और इस वरदानी समय में आप जो बनना चाहो बन सकते हो।
जी।
ये अभी गोल्डन चांस मिला हुआ है।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम ईश्वरीय ज्ञान को स्वयं में धारण कर लाइट माइट स्वरूप बने। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि निश्चय बुद्धि और स्वदर्शन चक्रधारी आत्माएं ही रूहानी सेना में विजय चक्र की अधिकारी हैं। परमात्मा ने कहा कि हमें ईश्वरीय ज्ञान की एक एक बात को शक्ति रूप से स्वयं में धारण करना है, केवल पॉइंट के रूप से नहीं। परमात्मा ने कहा कि हमें अव्यक्ति सहयोग और वरदानी समय की लिफ्ट द्वारा स्वयं को निर्विघ्न बनाना है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।